पिछले काफी समय से 13 अंकों वाले मुवाइल नंबर को लेकर बहुत सारी बाते हो रही थी ऐसे में लोगों को लगने लगा कि उनका मुवाइल नंबर 10 अंकों के वजाए 13 अंकों का हो जाएगा आईए हम बताएं क्या है पूरा सच इन बातों को उस समय बल मिला जब Department of Telecom की तरफ से जारी एक लेटर को कई मीडिया साइट ने गलत तरीके से पेश किया जबकि सूचना विभाग की तरफ से जारी लेटर के अनुसार 13 अंकों का परिक्षन सिर्फ Machine to Machine SIM कार्ड के लिए होगा दूसंचार विभाग ने सावजनिक छेत्र की टेलिकॉम कंपनी BSNL और सभी प्रमुक प्राइवेट टेलिकॉम कंपनियों को टेस्टिंग प्रक्रिया के लिए 13 अंकों का नंबर जारी किया है इन सभी कंपनियों को विभाग की तरफ से Machine to Machine Communication के लिए 13 अंकों का नंबर जारी किया गया है Machine to Machine तकनीक में मशीनों के बीच एक तरह का समबाद होता है जैसे Smart Bridgly Meter और Car Tracking Device जैसे उपकरनों के बीच तो अब आपको 13 अंकों वाले मुवाइल नंबर को लेकर घबराने की ज़रूत नहीं है क्योंकि यह योचना आपके मुवाइल नंबर के लिए नहीं है